और ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, Ramvilas Paswan हमारे बीच नहीं रहे, प्रधानमंत्री मोदी। ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, तस्वीरें बहुत ज्यादा अहम क्योंकि Ramvilas Paswan को श्रद्धांजलि देने के लिए प्रधानमंत्री मोदी पहुंचे हैं। मोदी सरकार, मोदी कैबिनेट में मंत्री Ramvilas Paswan जिनका कल देहांत हो गया और उनके घर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं। तो ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। chirag paswan भी आपको नजर आ रहे हैं, उनके परिवार से शायद प्रधानमंत्री बात कर रहे हैं, chirag paswan को सांत्वना दे रहे हैं। चौहत्तर साल की उम्र में Ramvilas Paswan का निधन हुआ। उनकी राजनीतिक समझ की हर कोई दाद देता था। अलग अलग प्रधानमंत्रियों के साथ काम किया उन्होंने और उनके बारे में कहा जाता था कि सियासत के सबसे बड़े मौसम वैज्ञानिक Ramvilas Paswan. लेकिन ये तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं। कल Ramvilas Paswan का निधन हुआ था, आज उनका पार्थिव शरीर पटना जाएगा, पार्टी कार्यालय में रखा जाएगा। प्रधानमंत्री मोदी जो लगातार Ramvilas Paswan की सेहत का हालचाल ले रहे थे, chirag paswan ने कई मरतबा अपडेट भी किया था इस बात को लेकर कि प्रधानमंत्री उनके पिता की सेहत को लेकर चिंतित थे। और ये तस्वीरें इस वक्त Ramvilas Paswan के घर से, जहां पर उनके परिवार से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उनको सांत्वना देते हुए। तो Ramvilas Paswan, आपको बता दें, दिल्ली में बारह जनपद पर पार्थिव शरीर के अंतिम दर्शन करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पहुंचे हैं। चौहत्तर साल की उम्र में Ramvilas Paswan का निधन हुआ। प्रधानमंत्री मोदी श्रद्धांजलि देने के लिए उनके परिवार से फिलहाल बात कर रहे हैं। वो Ramvilas Paswan के घर पर प्रधानमंत्री मौजूद है और chirag paswan भी आपको तस्वीरों में नजर आ रहे हैं, उनके बेटे। तो chirag paswan को ढांढस बंधाया, तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं, उनके परिवार वालों से बात की और ये अंतिम दर्शन की तस्वीरें हैं दिल्ली में। इसके बाद उनका पार्थिव शरीर यहां से पटना चला जाएगा।
Ramvilas Paswan की अगर बात की जाए तो यहां पर सबसे गौर करने वाली बात यह है कि दो हज़ार चौदह में जिस तरीके से उन्होंने एनडीए में ज्वाइन किया और प्रधानमंत्री मोदी को अपना नेता माना, ये अपने आप में सबको अचंभित करता है। लेकिन उसके बाद प्रधानमंत्री मोदी का अगर आपको ट्वीट याद हो उनके स्वर्गवास के बाद, उन्होंने कहा working together shoulder to shoulder with Paswan ji has been an incredible experience.
क्या आप पर भी बरपा है जालसाजी का कहर? सपने टूटे आपके, न घर के न घाट के। क्या आप भी हुए हैं धोखाधड़ी के शिकार? भेजिए अपनी आप बीती लूट घर एट TV nine dot com पर। देखिए रोज रात साढ़े नौ बजे। फिक्र आपकी।